साल 1668 इस भी दिल्ली की सत्ता पर मुगल बादसा और अंग्जेब की हुकूमत कायम हो चुकी थी और अंग्जेब के काल में मुगल घजाने की बढ़ोत्री के लिए किसानों पर जबरन भारी कर लगाना सुरू कर दिया गया इस साही आदेश के बाद देश के अलग-अलग हिस्से के किसानों पर जबरन कर वसूल किया जाने लगा तभी ब्रज भूमी के किसानों ने गोकूल जाट के नैत्रित्तों में किसी भी कीमत पर मुगल या सल्तनत को कर न देने से इंकार कर दिया दिल्ली के फर्मान को अस्विकार करने पर औरंग जेब ने गोकुला जाट को कैद करने के लिए बारी सेना के साथ प्रज भूमी पर चढ़ाई कर दिया लेकिन औरंग जेब गोकुला जाट को कैद करने में सफल ना हो सका और अंग्जेव ने एक के बाद एक लगतार तीर बार ब्रज भूमी पर आक्रम रखिया लेकिन चाटो से उसे हर बार सिकरस्त ही मिला दिसंबर 1679 में चाटो और मुगलों के बीच एक बार फिर जबरतस्त भिलन्त हुआ इस बार मुगल सेना ने गोकुला और उसके हजारों लोगों को बंदी बना लिया ये सबी बंदी आगरा लाए गये जहां इन्हें बीच चोराहे पर कई तुगडों में काट दिया गया और इस तरह इढ़ों ने अपनी जाहिलियत की सारी हदे बार कर दी इस घटना के बाद तो मानुस संपुर्ण ब्रज भूमी पर किसानों का सैलाव उमर पड़ा यही पर गोकुला जाट के पुत्र राजा राम सिन सिनवार को नया सरदार चुना गया राजा राम सिन सिनवार ने एक सिना का निर्मान किया और 1681 में आगरा के निकट सिकंद्रा पर आकबर करके अकबर के मकबरे का विनास कर अपने पिता गोकुला जाट के हत्या का बदला लिया इस हमले में जाटों ने मुगलों के भारी खजाने को अपने कबजे में ले लिया जो खाजाना मुगलों ने हिंदू मंदिरों को धस्त करके लुटा हुआ था इसके बाद धीरे धीरे जाटों का रुत्वा बढ़ने लगा उनकी नामों की पहचान होने लगी बदलते दौर में राजा राम सिंसी निवार के पुत्र बदन सिंग्ले आगरा के मुगरिया थाने पर आकमर करके बरज के एक बड़े इलागे पर अपना दबदबा कायम कर लिया तब ही जन्म हुआ हिंदूस्तान के नयाब सितारे का जिसने अपने सौरे के ताप से भरतपूर में एक नए समराज्चे का निर्मार किया और जिनका नाम था सूरजमल सूरजमल बजबन से ही बड़े वीर बुद्धिमान और गुसेले सोभाव के थे छोटी सी उम्र में ही सूरजमल ने मेवाद के मेवों पर आकमर करके मेवाद पर अपना कबजा कर लिया साल 1732 में अपने पिता के आदेश पर सूरजमल ने तीक के सोग्रियों पर आकमर करके तीक सहित एक बड़े इलागे पर कबजा कर लिया इस समय इस विराट विजय के बाद सूरजमल ने भरतपूर में लोहागर कीले का निर्मार कराया जहां विधिवत रूप से महराजा स्री सूरजमल का राज्य विसेग किया गया ये वही सूरजमल है जिन्होंने दिल्ली के बाद साहों को एक महीने तक दिल्ली में ही कैद कर दिया था जाटो के अपला तून के नाम से प्रसिद्ध महराजा सूरजमल ने दिल्ली के अकूत खजाने को अपने कबजे में ले लिया जो मुगलिय सत्ता ने भारत वर्स को लूट कर बना रखे थी बागुडा के युद्ध में साथ राज्यों की सिनाओं को एक साथ पराजित करके अपना धाग कायम कर दिये ब्रच के यह पहले सासक थे जिन्होंने मुगलों को अपने सरते मानने पर मजबूर कर दिया पानिपत के युद्ध के बाद मराठों की सहायता के लिए अपने खजाने को खोल दी वे बड़े वीर धीर और कमभीर थे जिनके सासनकाल में जंता के खुसी और वैभा को चार जान लग गई थी भरतपुर के मैदानों से लेकर गंगा की घाटी तक और मेवात रोह तक से लेकर चंबल की धराओं तक के विसाल समराज्य पर महराजा सुरजमल की हुकूमत थी महराजा सुरजमल दो हाथों में तलवाल लेकर दुस्मनों पर काल बन कर तूट पड़ते बरच के हिंदूों की सान और अस युद्धों के विजेता जिसकी कारण महराज सुरजमल को अजे भी कहते हैं तो हेलो दोस्तों मैं अभैच और सिया आपके अपने इस एपिशूर में आपका स्वागत है तो आईए दोस्तों आज हम महराज सुरजमल से जुड़े इतिहास के अंसुने तथ्यों को खोलते हैं साल 1747 में जैपुर के गजपती महराज जै सिंग के निधन के बाद उनके दो पुत्रों इश्वरी सिंग और माधो सिंग के बीच राजगती को लिकर युत्त छिड़े गया राजा माधो सिंग की माता मेवार की राजकुमारी थी जिसके चलते मेवार, जोतपुर, बूंदी, कोटा और माराठाओं ने सन्युक्त रूप से माधो सिंग को जैपुर का महराजा स्विकार कर लिया जबकि भरतपुर के महराजा सुरजमन ने अपने जिगरी मित्र जै सिंग को दिये वचन के लिए और राजपुत परंपरा के अरुसार बड़े पुत्र इश्वरी सिंग को गर्दी पर बैठाने का निश्य किया इसी के परडाम स्वरूप साल 1743 को बागुडा के मैदानों में युद्ध के इस मैदान में सुरजमन ने अपना सौर दिखाया वीर की बेहतरीन युद्ध निती और खालते रक्त ने युद्ध का पासा अपने पक्ष में मोड लिया महराजा सौरजमन के दो हाथों में तलवार लड़ते देख राजपूत योधाओं ने इस वीर का परिछे पुछा तभी इस युद्ध के मैदान में मदमस्त तहार सुनाई थी नहीं सही जाटनी ने व्यर्थ प्रसाओ की पीर जब जनमा उसके गर्म से सौरजमन सा वीर इस युद्ध के विजैसरी के बाद तो संपुड उत्तर भारत पे महराजा सुरजमन के नाम का टंका बजने लगा महराजा इस्वरी सिंग को जैपूर की राजगती पर राज तिलक करवा कर महराजा सुरजमन भरतपूर की ओर निकले जहां संपुड ब्रज भूमी पर महराजा सुरजमन की जैकारत से गूज उठा लोगों को ब्रज के इस चमकते सितारे में अपना योध्ध नजर आने लगा इस भव्वे जीत के बाद महराजा सुरजमन ने अपने राज्य विस्थार के लिए अपनी सेना को संगठित करते हुए भयानक युद्धों का संखनात किया उन्होंने ब्रज भूमी से मुगलों का नामों निसान मिटाने का निरने लिया जल्धी महराजा सुरजमन ने रेवाडी, निमरान, मथुरा, मेवाद और गुरुगराम के किलो को फतेह करके अपने राज्य की सिमाओ को दिल्ली के दरवाजे तक मजबूत कर दिया इस समय दिल्ली के गद्धी पर नलो के सरताज अहमद साब बहादुर की हुकुमती अहमद साब बहादुर ने महराजा सुरजमन के बढ़ती ताकत को जबाब देते हुए अपने वजीर मीरबक्सी के निर्थित्तों में एक विसाल फोज को सुरजमन को काभू में करने को भेजता है 30 दिसंबर साल 1749 मीरबक्सी अपनी विसाल मुगलिय सेना के सथ जाटों के इलाकों में घुश जाता है मीरबक्स मेवाद को लूट कर आगे बढ़ा और निमरान के किलो पर अपना अधिकार कर लिया जीत के गुमान में मीरबक्स अपनी सेना के साथ सराय के निकट आपउचा जल्द ही महाराजा सुरजमन ने भी अपने तलवारे कस्ली और यह दिन था हिंदू नौवर्स महाराजा सुरजमन ने माजगदंभा की पूजा करके अपने सेना पतियों को युद्ध का मुर्चा सम्हालने के लिए भीजा महाराजा के सरदारों ने आगे बढ़ड़ी मुगलिया सेना के दो सेना पतियों को मार गिराया तभी महाराजा सुरजमल भी अपनी सेना के साथ युद्ध के मैदान में आ उतरे देखते ही देखते मीरबक्स की विसाल फोश को चारों तरब से घेर लिया गया मीरबक्स की संपुड सेना अब महाराजा सुरजमल के वस में थी तीन दिनों तक महाराजा सुरजमल ने मीरबक्स को घेरे रखा और अंत में विवस होकर मीरबक्स अपने घुट ने टेक दिया और चाटो के इलाकों को खाली करने के साथ संपुर जटी की भरबाई का वचन भी दिया सुरजमल की मुगल पर प्रचंड जीत की ये ख़वर संपुर राजबुदाने में फैल गए सरवत्र सुरजमल के नाम का रौब बढ़ने लगा क्योंकि महाराजा सुरजमल ने आज दिल्ली के बादसा के रौब को माटी में मिला दिया था महाराजा की बढ़ती ताकत ने संपुर से नामे जोस भर दिया इसी समय दिल्ली का बादसाह अहमद साह ने अपने वजीर सफदर गंज को पद से हटा कर उसकी सभी जागिरे को जब्त कर ली सफदर गंज ने अपने एहसान फरामोस बादसाह को सबक सिखाने के लिए उद्दीन की सेना पर प्रचंड आंधी के समान तूट पड़े सूरजमल के प्रकोप से बचने के लिए गाजी उद्दीन युद्ध के मैदान को जोड भागा छत्र धर्म की धर्ती वीर जना करती है तलवार हो सूरजमल सी वो दिल्ली फतेह करा करती है नौ मई से चार जुन तक जाटों ने पुराने दिल्ली पर अपनी मन मर्जी चलाई सोलम मई को तो उन्होंने वहां खुखार तरीके से उधम मजाया दिल्ली की जरजर बातसाहत केले में कैद होकर रह गई क्योंकि उन सब नलों में अब इतनी आवकात नहीं थी जो सूरजमल से दुबारा पंगा ले सकते हैं इस दिन को दिल्ली इतिहास में दिल्ली विजई के नाम से जाना जाता है अंतमे खान सफदर गंज को अवद और प्रयाग राज की जागीरे वापस कर दी गई तब जाकर सूरजमल का कुरोध सांथ हुआ दिल्ली की हार का बदला लेने के लिए नवाब गाजी उतिन ने तच्छिड के वीर मराठाओ को महराजा सूरजमल के प्रती भढ़काना सुरू कर दिया उसने मराठा सरदार मलहार राओ होलकर को सूरजमल पर आकमड करने का नयोता दिया जिसके परेडाम सुरूप मलहार राओ ने अपनी सेना के साथ कुमेर के किले पर चड़ाई कर दी तभी कुमहेर के किलो के तोबचियों ने तोब चला दी जिससे मलहार राओ के वीर पुत्र खंडे राओ सहीद हो गया अपने पुत्र के मृत्यू के सोक की आग में मलहार राओ गुस्से में तप उठे उन्होंने अपने सेना को आगे बढ़ाया तभी सुरजमल की राणी हंसिया देवी ने जिया जी राओ सिंधिया को पत्र भेजा इस पत्र के बाद मराठो और चाटो में मित्रता स्वरूप संधी हो गए इसमें यह तै हुआ कि हिंदू राजे आपस में साथ मिलकर रहेंगे अब भारत वर्ष की इस्तितिया काफी बदल चुकी थी किसी समय के क्रुड और मजबूत कहा जाने वाले मुगलिया सत्ता अब काफी कमजोर और लाचार हो चुकी थी दिल्ली की सत्ता पर अब आलमगीर दृतिय की हुकूमत थी इधर दच्छिड में वीर माराठाओं ने स्वराज की एसी आंधी चलाई की आटक से कटक तक भगवा को पुलंदियों तक पहुचा दिया दिल्ली की बादसाहों पर भी माराठाओं का हुक्म चलने लगा बादसाह भी अब भगवा स्वराज से भैभीत रहने लगे माराठा समराज्य इस दोर में भारत की एक नई सक्ती बनकर उप्रा इसी समय काबूल का बादसाह अहमद साह अबदाली ने दिल्ली पर भयंकर आगमन करके दिल्ली को जीत लिया इधर माराठाओं ने पेस्वा सदाशिय राव भाव के निर्तित में विसाल सेना अबदाली को भारत से खदेडने के लिए भेजी भाव पेस्वा ने जल्द ही जबाबी हमला करते हुए दिल्ली को जीत कर केसरिया धोच की सान को बढ़ा दिये तभी भाव ने दूसरे हिंदु राज्यों से अतरिक्त सैनिक सहायता की मांग की भाव के एक पुकार पर भरतपुर के महराजा सुरजमल ने अपनी संपूर सेना के साथ भाव की मदद करने पहुच गए सुरजमल भाव को तन मन धन से सहायता का वचन दिया लेकिन युद्ध से पहले ही भाव साहब और महराजा सुरजमल के बीच मतभेद हो गई जिसके परडाम सरूप महराजा सुरजमल ने अपनी सेना लेकर भरतपूर वापस लोट गए इसके बाद चनवरी साल 1761 को पानीपत के मैदानों में भयंकर युद्ध हुआ जिसमें एक तरफ अफगानियों की विसाल सेना जिसमें मुगलिया सेना भी सामिल दी दूसरी तरफ अकेले मराठे दुरभाग गिवस इस युद्ध को अपने पक्ष में ना ले सके इस युद्ध के बाद हारे हुए मराठा वीरों के लिए महराजा सूरजमन ने अपने किलो के द्वार खोल दिये घायल मराठा सैनिकों की मदद के लिए महराजा सूरजमन ने अपने खजाने से 10 लाख रुपे की सहयता परदा दी मराठाओं की दवा, दवाई और खाने कपड़े का पूरा इंतिजाम किया गया इधर पानीपत में अफगान और रोहेलों की जीत तो जरूर हुई थी पर मराठाओं ने इनकी कमर तोड़ दी थी तभी महाराजा सूरजमल ने अपनी सेना को तयार करके आगरा को फतेह कर लिया आगरा के किले को जीतने के बाद महाराणा ने हर्याणा के बुलुचियों पर धावा बोलकर वहां के नवाब को अपने कैद में कर लिये हर्याना के फरूख नगर को जीत कर अपने पुत्र जवाहर सिख को वहां का सरदार न्यूक्त कर दिये सूरजमल वरज्य के पवित्र धरा से मोगलों पर प्रकोब बन चुगे आगरा से लेकर दिल्ली दर्वाजे तक सूरजमल के नाम का टंका बजने लगा दिल्ली के रोहिला सरदार नजीबु दॉला ने सूरजमल के लाज्यों की सिमाओ को मानने से इंकार कर दिया जिसके बाद एक बार फिर महराजा सूरजमल ने दिल्ली पर गूच कर दिया नजीबु दॉला को अहमद साह अबदाली का पूरा समर्थन था सूरजमल के दिल्ली पर पूच की खबर सुनकर उसने एक बार फिर अब्दाली से मदद मागी नजीबु दौला ने अपनी सेना को तैयार करके दिल्ली के चारों और फाटक को बंद करवा दिया इधर महराजा सूरजमल के एक आदेस पर दसियो गाउं के जाट एक होकर महराजा की सेना में सामिल होकर दिल्ली को घेर लिया जाटों की सेना दिल्ली के निकट यमुना और तुआप के मैदानों में थी और साही सेना दिल्ली नगर की चार दिवारी के अंदर उसी समय महाराजा सुरज मल केवल तीस घुर सवारों के साथ सहर का द्वार तोड़ कर विसाल सत्रु सेना के बीच जा पहुचे जहां लड़ते हुए महाराजा ने वीर गती को प्राप्त किया चपन वर्स की उम्र में हिंद धरा का वह वीर सबूत दुनिया से विदा हो गया लड़ता रहा तो अभिमान के लिए कभी न चुका सुरज हमारा दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक, सेर और कमेंट करना न भूले आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहें तो मिलते हैं कल एक नए मानुस इतिहास के साथ कुछ रोचक बाते हैं